हेलो दोस्तों, a very good morning to all of you. स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल Rohini classes में। तो आज है 19 तारीख और अब देखते हैं आज की हम शिक्षा जगत से जुड़ी हुई खबरों को। तो खबरों को पढ़ने से पहले मैं उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के बारे में बात कर लूँ कि आप सभी को बताया था जैसा कि मैंने कि इलाहाबाद हाई कोर्ट में कल सुनवाई थी, तो उसमें जो है अगली डेट लग गई है और बहुत लंबी डेट लगी है उन्नीस आठ दो हज़ार उन्नीस की। और एक चीज़ अच्छी पॉजिटिव हुई है कि इलाहाबाद हाई कोर्ट ने बोला है कि जो है लखनऊ हाई कोर्ट में जो मामला चल रहा है इसका डबल बेंच में, तो दो तारीख का रिस्पांस देखने के बाद ही जो है वो उन्नीस तारीख को सुनवाई होगी और वहाँ का जो फैसला है वही माना जाएगा। तो आइए आगे की खबरों को देखते हैं डिटेल में। तो देखिए, जो भी बच्चे टीईटी की तैयारी कर रहे हैं तो उनके लिए बहुत अच्छी खबर है कि टीईटी अक्टूबर में होगा और अगस्त से लिए जाएंगे आवेदन। अध्यापक पात्रता परीक्षा 2019 के लिए अगस्त से आवेदन लिए जाएंगे। परीक्षा अक्टूबर के पहले हफ्ते में ली जा सकती है और इस संबंध में परीक्षा नियामक प्राधिकारी इसी हफ्ते प्रस्ताव शासन को भेजेगा। अभी तक टीईटी के लिए कोई निश्चित कैलेंडर नहीं बन पाया है। राज्य सरकार चाहती है कि टीईटी और शिक्षक भर्ती को शैक्षिक सत्र के मुताबिक किया जाए, लेकिन लाख कोशिशों के बावजूद यह संभव नहीं हो पा रहा है। तो ये देखिए, शिक्षा का अधिकार कानून लागू होने के बाद प्रदेश में 2011 से परीक्षा हो रही है। 2011 में बहत्तर हज़ार आठ सौ पच्चीस प्रशिक्षु शिक्षक भर्ती के पहले टीईटी कराई थी और जो है इसकी मेरिट के आधार पर भर्ती होने का मामला विवादित हो गया था। बात कर लेते हैं अब लोक सेवा आयोग की। तो एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती एसटीएफ के निशाने पर अनुभाग और अधिकारी कर्मी, यानी कि एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती परीक्षा 2018 की जांच कर रही एसटीएफ के निशाने पर उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के अनुभाग के अधिकारी व कर्मचारी हैं। जिस विभाग की परीक्षा में गड़बड़ी हुई है, अभी उसके अधिकारी व कर्मचारी से पूछताछ नहीं हुई है। अब एसटीएफ उसके अधिकारी और कर्मचारियों से पूछताछ करने के लिए तैयारी कर रही है। एसटीएफ पहले कर्मचारियों को बुलाएगी, इसके बाद अनुभाग अधिकारियों को परीक्षा से जुड़ा ब्यौरा लेकर उनसे पूछताछ करेगी। यह प्रक्रिया जल्द शुरू हो सकती है। एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती परीक्षा 2018 पेपर लीक मामले की जांच कर रही एसटीएफ ने 28 मई 2019 की रात आयोग में घुसकर पड़ताल शुरू की। तत्कालीन परीक्षा नियंत्रक अंजू कटियार को 31 मई को गिरफ्तार कर लिया है और हाईकोर्ट के आदेश पर आयोग ने एसटीएफ को गोपनीय दस्तावेज डाक से वाराणसी भेज दिया है और एसटीएफ दस्तावेजों की पड़ताल में जुटी हुई है और पूछताछ में सबूत मिलने के आसार नज़र आ रहे हैं।
तो अगली खबर भी आयोग से ही रिलेटेड है कि यूपी लोक सेवा आयोग के पूर्व अध्यक्ष को नोटिस, यानी कि एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती परीक्षा पेपर लीक मामले में उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के पूर्व अध्यक्ष अनिरुद्ध यादव के आगरा स्थित आवास पर गुरुवार को वाराणसी पुलिस ने पूछताछ के लिए नोटिस तामिला कराया। नोटिस तामिला होने के साथ ही आयोग के पूर्व अध्यक्ष को 21 जुलाई तक का समय दिया गया है। एसपी अपराध ज्ञानेंद्र नाथ प्रसाद ने बताया कि बुधवार को पुलिस टीम अनिरुद्ध यादव के घर पहुँची। आवास पर उनके भाई मिले। पता चला कि अनिरुद्ध यादव इस समय अलीगढ़ में हैं। पुलिस ने उनके भाई को नोटिस देकर वापस आ गई। और जो है एसपी क्राइम ने बताया कि पूर्व अध्यक्ष को नोटिस के माध्यम से तीन दिन के भीतर अपना जवाब देने को कहा गया है। तीन दिन में यदि वे एसआईटी के सामने नहीं आए तो एक बार फिर नोटिस दी जाएगी। तो अगली खबर भी एलटी ग्रेड छात्रों के वही से रिलेटेड ही है। तो बेमियादी अनशन करेंगे अभ्यर्थी। एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती परीक्षा 2018 पेपर लीक मामले की जाँच में तेजी लाने के लिए अभ्यर्थियों का एक प्रतिनिधि मंडल वाराणसी गया। वहाँ एसटीएफ टीम से जाँच जल्द पूरी करने की मांग की। साथ ही मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से मिलने के लिए समय मांगा। प्रतियोगी मोर्चा के अध्यक्ष शेर सिंह ने बताया कि आगामी 29 जुलाई को एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती में हुए एक साल पूरे हो गए। इसके मद्देनज़र अभ्यर्थियों ने 29 जुलाई को महा आंदोलन शुरू करने का निर्णय लिया और अभ्यर्थी उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग में 30 जुलाई से बेमियादी अनशन करेंगे। अनशन सत्यापन पूरा होने तक जारी रहेगा। एक और वैकेंसी आई है, जो भी वन रक्षक या वन जीव रक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे थे उनके लिए जो है आठ से भरे फॉर्म। तो देखिए ये जो है यूपी ट्रिपल एस सी के थ्रू आया है। तो यूपी ट्रिपल एस सी ने वन विभाग में और वन रक्षक व वन्य जीव रक्षक के रिक्त 655 पदों के लिए आवेदन मांग लिया है। आवेदक 8 अगस्त तक ऑनलाइन आवेदन कर सकेंगे और आवेदन में संशोधन के लिए 16 अगस्त तक का अवसर होगा। आयोग ने सरकार के निर्णय के अनुसार आर्थिक रूप से गरीबों को भी 10 प्रतिशत आरक्षण देने का फैसला लिया है। वन विभाग के प्रमुख वन संरक्षक की ओर से आयोग के वन रक्षकों के रिक्त पाँच सौ छियानवे पदों तथा वन्य जीव रक्षकों के फिफ्टी नाइन पदों के भर्ती का प्रस्ताव भेजा गया है। आयोग ने नियमानुसार आरक्षण प्रावधान के साथ आवेदन जारी कर दिए हैं। यूपी बोर्ड की इंटरमीडिएट परीक्षा व उसके समकक्ष मान्यता प्राप्त बोर्ड से कोई परीक्षा उत्तीर्ण अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। तो ये बहुत अच्छी खबर है। और देखिए पदों का ब्यौरा देख लेते हैं। तो कुल पद जो है पाँच सौ छियानवे हैं, अनारक्षित के लिए तीन सौ सत्तर, एस सी के लिए तिरासी और एसटी के लिए ग्यारह, ओबीसी के लिए एक सौ बत्तीस और वन्य जीव रक्षक के कुल पद 59 यानी कि उनसठ हैं, अनारक्षित के लिए पैंतालीस, एससी दस, एसटी दो और ओबीसी दो। और उम्र क्या है, 2019 को 18 वर्ष की आयु पूरी कर ली हो और 40 वर्ष से अधिक आयु ना हो।
बात कर लेते हैं अब डीएलएड की, तो डीएलएड स्क्रूटनी में अधिकांश के परिणाम में बदलाव नहीं। जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थानों यानी कि डायट व निजी कॉलेजों से डीएलएड का दो वर्षीय प्रशिक्षण पाने वाले अभ्यर्थियों का स्क्रूटनी का परिणाम गुरुवार देर रात जारी कर दिया गया है। इसमें अधिकांश के रिजल्ट में बदलाव नहीं हुआ है। गिने चुने प्रशिक्षु उत्तीर्ण हो सके हैं और कुछ के ही अंकों में बदलाव हुआ है। परीक्षा नियामक प्राधिकारी सचिव अनिल भूषण चतुर्वेदी ने बताया कि बीटीसी 2013 प्रथम सेमेस्टर में एक अभ्यर्थी का अंक संशोधित होकर उत्तीर्ण हुआ है। दूसरे सेमेस्टर में एक अभ्यर्थी का अंक संशोधित हुआ, लेकिन रिजल्ट में बदलाव नहीं है। बीटीसी 2013 व 15 और डीएलएड 2018 का परीक्षाफल website H T T P C E exam C exam dot in पर घोषित किया गया है। और जो है साइकोलॉजी में सभी उत्तीर्ण हैं। अगली खबर है रेलवे भर्ती की, तो रेलवे में पैरामेडिकल भर्ती के लिए आज से होगी परीक्षा। तो उन्नीस सौ सैंतीस पैरामेडिकल पदों की भर्ती के लिए आरआरबी की ओर से शुक्रवार से कंप्यूटर आधारित लिखित परीक्षा शुरू कराई जाएगी। भर्ती के लिए पहले चक्र की परीक्षा 19 से 21 जुलाई तक तीन शिफ्ट में कराई जाएगी। पहले चार शहर कानपुर, आगरा, ग्वालियर, देहरादून में आरआरबी इलाहाबाद परीक्षा कराएगा। वहीं बाकी 20 और 21 को प्रयागराज, कानपुर, आगरा, ग्वालियर और देहरादून में तीन पालियों में परीक्षा कराई जाएगी। तो ये देखिए, ये सिपाही भर्ती का मामला है जो क्षैतिज आरक्षण के रिक्त पदों की जानकारी तलब। हाईकोर्ट ने इकतालीस हज़ार छः सौ दस पुलिस सिपाही भर्ती परीक्षा के मामले में क्षैतिज आरक्षण के तहत महिला कोटे में रिक्त एक सौ सतासी पदों पर भर्ती के मामले में राज्य सरकार और पुलिस भर्ती बोर्ड से जानकारी मांगी है। रिक्त पदों को भरने के लिए महिला अभ्यर्थी प्रीति शुक्ला ने याचिका दाखिल की। याचिका पर न्यायमूर्ति अश्विनी कुमार मिश्र सुनवाई कर रहे हैं। याची के अधिवक्ता सीमांत सिंह का कहना है कि इकतालीस हज़ार छः सौ दस पदों के सापेक्ष अड़तीस हज़ार तीन सौ पंद्रह का चयन किया गया है। सात जुलाई 2015 को इसका परिणाम आ गया है। और जो है नियुक्ति में महिलाओं को दिया गया क्षैतिज आरक्षण गलत तरीके से लागू को लेकर रवि कुमार शर्मा की ओर से याचिका दाखिल की गई है। कोर्ट ने पुलिस भर्ती बोर्ड को संशोधित परिणाम घोषित करने के आदेश दिए हैं और संशोधित परिणाम में भी त्रुटि दुरुस्त नहीं हो पाई तो प्रमोद कुमार सिंह के नाम से एक और याचिका दाखिल हुई। इसमें भर्ती बोर्ड ने बताया कि 1123 पदों पर महिलाएँ चयनित हो चुकी हैं, जबकि अड़तीस हज़ार तीन सौ पंद्रह के सापेक्ष क्षैतिज आरक्षण के तैंतीस सौ बासठ पद होते हैं। और कोर्ट के आदेश पर बोर्ड ने दोबारा परिणाम जारी किया और दो हज़ार बावन और महिलाओं की भर्ती की। याची का कहना है कि कुल इकतीस सौ पचहत्तर पदों पर महिलाओं की नियुक्ति की गई है। इस हिसाब से एक सौ सतासी पद अभी भी रिक्त हैं। प्रमोद केस में हाईकोर्ट ने क्षैतिज आरक्षण के सभी पद भरने के निर्देश दिए हैं। तो ये थी आज की प्रमुख खबरें और कैसा लगा मेरा ये वीडियो ज़रूर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएँ। और मेरी सिर्फ़ और सिर्फ आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो देखते हैं, please press the like button और मेरे वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। Thank you very much.